सूजी के रड्डू बना रहे हूं आज में एक पैन रखे प्लेमान कर चुकी हूं इसमें घिया एट कर लेंगे तार टी स्पून घिया एट कर देंगे कि घिय गरम हो रहा है इधर में बड़े किश्मीश ठड़काजू गुदाम को कट करके रख लेंगे लोगने इसको निकल लेंगे अब यहलका भ्रॉन हो गए है इसको निकाल लेंगे इसी घी में दो कप सुजाय एट कर लेंगे ऑब जिस भी कपका इस्तमाल किजिए एक ही कपका इस्तमाल करना है या को फ्लम्लो रखें तो तो प्लम्म में अधे से अच्छ तुष्वरी डाने लेगे यह डाय बहुत बारीक छूजिएन हो इस तरह के सूज़ेने से रट्ड से कम से कम इसको 10 से 15 विखक्श रूणगे हैं इसमें अब हम देन शुखाखोब रहा है इस तरह से ग्रेट करके रक लिए हूँ दो कप सुजी लेंगे तो एक कप नारियल लेंगे ग्रेट क्या हुआ इसको भी भून लेंगे अच्छे से कम 5 मिनिट तक भी भून लेंगे इसको 5 मिनिट भूनने के बाद इसमें पौडर्चीनी आइड़ कर लेंगे 1.5 cup चीनी लीगों इसको 4-5 इलाची डालके पौडर कर लेंगे कि इस सारे चीज हों को फ्लेम लो मिक्स करने गे चीप टाल के पिरा कित चीए दालिए घ्णड बीचिंटे द्राइगे करने के बाद एक अदा कप दूद्स कर किर देगे एक यह जो Dobcription कर लेंगे लोड लेंगे, इसकी ही कप इस्तमाल करना है आपको फ्लेम में लोड लिजिए इस बात का ध्यान रखिएगा लिचे से जल सकता है इसको अच्छे से और कर लेंगे रिखिए अच्छे तरह से मग्षक्ट कर चुकी हो मही और इसमें 1-2 टी स्पूल घी आट कर लेंगे अब भी जनी करों में तरह के चाहिए है दिखिए इसको थोड़ा थंडा होने के यह अभी दस मिनेट होने के बाद इसके लड़ बना लेंगें कम भाद असानी बनाने सब्छा रही है यह डू इसको पर एक एक बदाम लगा है आप चाहे तो लगा सकते हैं लेया सब्सक्राइब बना लेंगे इस तरह से बना लेंगे सारे में इस तरह से बना लिए हूँ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आने पर हमारे चनल को लाइक श्याइब कमेंट करना मत बूलिये अला अफिस